नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। Live Cities पर हम लगातार कोरोना से जुड़ी एक एक जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं और आज के इस एपिसोड में हम वैक्सीन्स के बारे में बात करने वाले हैं कि जो नया वेरिएंट है उस पर वैक्सीन्स कितनी कारगर होगी। और ये सब कुछ बताने के लिए इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं Dr Rajeev Ranjan, जो कि बिहार के सबसे जाने माने फिजिशियंस में से एक हैं। सबसे पहले डॉक्टर साहब नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद सौम्या जी।
डॉक्टर साहब, ये जो वैक्सीन्स आई है अभी मार्केट में, जो हमने पहले वेरिएंट्स के लिए इन्हें तैयार किया था उन्हीं को अभी भी यूज़ कर रहे हैं, लेकिन अब जो नया वेरिएंट कोरोना का लोगों को परेशान कर रहा है ये तो बाद में आया है, तो ऐसे में क्या वैक्सीन इस पर कम इफेक्टिव होगी? क्या वैक्सीन्स इससे हमें बचा नहीं पाएगी? क्या होगा वैक्सीन्स का रोल इसमें?
ऐसा है सौम्या जी कि अभी तक तो जितने वैक्सीन्स हैं पूरी दुनिया में, चाहे फाइजर का हो, मॉडर्न का मॉडर्ना का हो, चाहे Covaxin हो या Covishield हो, हम लोगों को तो कोवी कोवी Covaxin और Covishield के सहारे ही पूरा भारतवर्ष कोविड पर विजय प्राप्त किया, आप तो जानती ही होंगी। इसमें सारों सारे वैक्सीन्स के बाद जितने अभी खास करके ओमिक्रॉन के नए नए म्यूटेंट्स जो आए, अभी थर्टी म्यूटेंट्स तो अभी चल रहे हैं सर्किल में, तो सारे म्यूटेशन का एक ही चीज़ है कि आपके ये इम्यून रिस्पॉन्स को ये जंप कर जाता है, जो भी वायरस है, तो they are immune resistant. तो अगर आप वैक्सीन ले भी चुकी हैं तो ये जंप कर सकता है, इन्फेक्शन हो सकता है, ट्रांसमिसिबिलिटी बढ़ सकती है। लेकिन एक चीज़ में सच्चाई है कि आज जो भारतवर्ष की स्थिति है कि हम लोग ओमिक्रॉन के बाद भी महफूज रहे, केवल डेल्टा में जो हम त्रस्त रहे, डेल्टा में जो हमारे पास खतरे का साया जो दिखाई दे रहा था पूरे भारतवर्ष की धरती पर, उसमें जो आक्रांत हम जो उसने तबाही मचाई, जो उसने भूचाल पैदा किया, वो तो कल्पनातीत था। लेकिन उसके बाद जो हम संभले और इतना इतना लेवल में वैक्सीनेशन हुआ कि आप तो जानती ही होंगी कि डबल डोज ऑफ वैक्सीनेशन करीब करीब 92 परसेंट लोगों में हुआ। बूस्टर्स का थोड़ा कम तो ज़रूर है, लेकिन इसकी वजह से ट्रांसमिसिबिलिटी तो आई, लोग बीमार हुए, लेकिन अस्पताल खाली रहा, बेड खाली रहा, श्मशान घाट खाली रहा। मेरा पर्पस तो वही है, वैक्सीन का पर्पस वही है। हमारे पास इन्फेक्शन होगा, अगर एंडेमिक इन्फेक्शन अगर हो जाएगा तो जैसे सर्दी खांसी बुखार डेंगू ये सब होते रहता है, होते रहेगा, पास हो जाएगा। खतरा तभी होता है जब आईसीयू भर जाए, खतरा तभी होता है जब कब्रगाह और श्मशान घाट में नंबर नहीं मिले और लाशों की फौज सामने दिखाई दे रही हो, वो खतरनाक स्थिति होती है, वो नहीं होने वाली है। ये मैं आपको बता दे रहा हूँ कि हाँ, नए वैक्सीन्स, जैसे अभी आपने देखा होगा कि सीरम इंस्टीट्यूट के जो डायरेक्टर हैं पूनावाला ने घोषणा किया है कि बाईवैलेंट वैक्सीन अब लंदन में आ चुका, जिसको स्पाइक वैक्स कहते हैं। स्पाइक वैक्स लंदन में ट्रायल हो चुका कि ये बाईवैलेंट वैक्सीन है, यानी कि कोविड के दोनों स्ट्रेन पे, मतलब दो साथ साथ जो आते रहेंगे, मतलब ओमिक्रॉन के जो जो म्यूटेशन आते रहेंगे, उसको ये स्पाइक वैक्स वैक्सीन, उसको बाईवैलेंट वैक्सीन उसको काउंटर करेगा। तो अब वो वहाँ आ गया। इंडिया में भी कह रहे हैं कि जनवरी तक हो जाना, आ जाना चाहिए, लेकिन इंडिया का जो पॉपुलेशन है और जो हमारा सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस है सौम्या जी, वो अलाउ नहीं करता है कि फिर इतने रुपए को पब्लिक हेल्थ पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। इंडिया स्पेसिफिक हम बात करेंगे, ऐसे तो बाईवैलेंट वैक्सीन ठीक है, सबको लगना चाहिए, अब एक नया वैक्सीन लगना चाहिए, लेकिन भारतवर्ष के आर्थिक स्थितियों को नज़रअंदाज नहीं करते हुए, यहाँ के विशाल परिसीमन को देखते हुए, विशाल जनसंख्या को देखते हुए और यहाँ की अर्थव्यवस्था को देखते हुए सबसे माकूल यही रहेगा, बाईवैलेंट वैक्सीन आएगा, लोग लगाएंगे, लेकिन अभी जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत है वो बूस्टर्स की है, क्योंकि बूस्टर्स आप लगाती रहेंगी। अब हो सकता है कि चौथे बूस्टर का इंडिकेशन अब आया और आपको लगाना चाहिए। बूस्टर्स जो नहीं लगाए हैं, थर्ड बूस्टर जो, जो फर्स्ट बूस्टर जिसको कहते हैं, उनको लगा लेना चाहिए। इससे सबसे बड़ी बात क्या होगी कि आपका अस्पताल की तरफ कभी मुखातिब नहीं रहेंगे, घर में आएगा, सर्दी खांसी बुखार, देह में दर्द आएगा, ये खुद ब खुद अपना चला जाएगा, वायरस अपना रास्ता ले लेगा।
जी। तो उम्मीद करती हूँ कि डॉक्टर साहब ने जो बातें समझाई है उससे आपको ये तो क्लियर हो गया होगा कि वैक्सीनेशन अभी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वैक्सीन से परहेज़ करना बहुत बड़ी गलती हो सकती है। तो इसीलिए अगर आपने अब तक अपनी वैक्सीन नहीं लगवाई है या फिर अपने डोजेस का जो काउंट है उसे पूरा नहीं किया है तो ये ज़रूर कर लें, क्योंकि अगर आपको इन्फेक्शन हो भी जाता है उसके बावजूद भी वैक्सीन आपको उतना प्रोटेक्ट करके रखेगी कि हॉस्पिटल तक जाने की नौबत बिल्कुल नहीं आएगी। बाकी के वीडियोज़ के लिए आप Live Cities के साथ बने रहें। अगर इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।